Good morning all of you welcome you all student in our Ascent online class आज की हमारी क्लास है क्लास फोर्थ के लिए और आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी। तो आज हम हिंदी पढ़ेंगे। तो बच्चों, आप अपनी हिंदी व्याकरण की बुक निकाल लिए। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने पिछली क्लास में फ़र्स्ट लेसन पढ़ा था, भाषा और व्याकरण, जो कि अपन ने पेज नंबर सिक्स तक पढ़ा था। तो उसके आगे से अपन आज पढ़ेंगे। तो पिछली क्लास में अपन ने भाषा किसे कहते हैं, भाषा के कितने भेद होते हैं और कौन कौन से होते हैं उनके बारे में पढ़ा था, मौखिक भाषा, लिखित भाषा। तो आज हम हिंदी तथा अन्य भाषाएँ पढ़ेंगे। तो बच्चों, आप अपनी बुक निकालिए और मेरे साथ साथ पढ़ने की कोशिश कीजिए। वीडियो को दो बार, तीन बार देखिए ताकि आपको समझ में आएगा कि क्या पढ़ा रहे हैं। ठीक है बच्चों? संसार में बहुत सी भाषाएँ बोली, पढ़ी और लिखी जाती हैं। सभी देशों की अपनी भाषाएँ हैं, जैसे जर्मनी में जर्मन, चीन में चीनी, जापान में जापानी और फ्रांस में फ्रेंच। तो ये सारी विदेशी भाषाएँ हैं। ठीक है बच्चों, जैसे जैसे जर्मनी है तो उसमें जर्मन भाषा का प्रयोग होता है, चीन में चीनी भाषा का प्रयोग होता है, जापान में जापानी भाषा का प्रयोग होता है। इस प्रकार भारत की राष्ट्रभाषा कौन सी है? हिंदी। यहाँ अधिकांश लोग हिंदी भाषा का ही प्रयोग करते हैं। चौदह सितंबर का दिन हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। इसके अलावा हमारे देश में भी अनेक भाषाएँ बोली जाती हैं, जिनमें से कुछ निम्न हैं। भारत देश में कुल 22 भाषाओं को संविधान ने मान्यता दी है, जिसमें से एक हिंदी है जो राष्ट्रभाषा है और बाकी 21 भाषाएँ हैं भी, जो भी हैं 21 भाषाएँ, उसमें कुछ भाषाओं के बारे में यहाँ पे बताया गया है। जैसे राज्य यहाँ है और भाषा उनकी यहाँ है। बंगाल में बंगला, पंजाब में पंजाबी, उड़ीसा में ओडिसी, कश्मीर में कश्मीरी, कर्नाटक में कन्नड़, महाराष्ट्र में मराठी, आंध्र प्रदेश में तेलुगु और केरल में मलयालम। तो ये सारी भारत की भाषाएँ हैं। इसमें और भी कई भाषाएँ हैं, जैसे नेपाली, गुजराती, मैथिली, मणिपुरी, कोंकणी, संस्कृत, सिंधी, इस प्रकार और भी कई भाषाएँ हैं जो भारत में बोली जाती हैं। अब आ जाइए पेज नंबर सेवन पे। अंग्रेजी अंतर्राष्ट्रीय भाषा है। बोली भाषा के क्षेत्रीय रूप को बोली कहा जाता है। बोली किसे कहते हैं? भाषा के क्षेत्रीय रूप को बोली कहते हैं। यह आम बोलचाल की भाषा है जो हर प्रांत और गांव में बदलती रहती है। बोली का क्षेत्र सीमित होता है, इसलिए इसको लेखन कार्य और साहित्य रचना में इसका प्रयोग नहीं किया जाता। बोली है जो छोटे छोटे गांव में अलग अलग बोलियां बोली जाती हैं, इसलिए इसका लेखन कार्य और साहित्य रचना में इसका प्रयोग बिल्कुल भी नहीं किया जाता। अब लिपि, लिपि किसे कहते हैं? भाषा के लिखने के ढंग को लिपि कहा जाता है। भाषा के लिखने के ढंग को क्या कहते हैं? लिपि। हिंदी और संस्कृत भाषाएं की कौन सी लिपि है? देवनागरी लिपि। अंग्रेजी भाषा की कौन सी लिपि है? रोमन लिपि। उर्दू भाषा की कौन सी लिपि है? फारसी लिपि। और पंजाबी भाषा की कौन सी लिपि है? गुरुमुखी लिपि। तो ये इन सब भाषाओं की लिपियों के नाम हैं। तो आपको ये भी अच्छे से पढ़ना है और समझना है। व्याकरण, व्याकरण किसे कहते हैं? व्याकरण वह शास्त्र है जो भाषा को शुद्ध बोलना और लिखना सिखाता है। जैसे चिड़िया उड़ रहा है तो इसमें आपको क्या शुद्ध अशुद्ध वाक्य क्या है इसका? चिड़िया उड़ रहा है, तो ये तो गलत वाक्य है तो इसका शुद्ध वाक्य क्या होगा? चिड़िया उड़ रही है। देखो यहाँ पे शुद्ध वाक्य, चिड़िया उड़ रही है। शब्दों और वाक्यों का शुद्ध रूप हमें व्याकरण से ही पता चलता है। व्याकरण का सही ज्ञान प्राप्त करके ही हम किसी भाषा को शुद्ध बोलना, समझना, पढ़ना, लिखना सीख सकते हैं। भाषा भाषा के प्रयोग से कोई भी गलती न हो, इसलिए हम व्याकरण का ज्ञान आवश्यक है। ठीक है बच्चों तो व्याकरण से हमको ये पता चलता है कि हमने जो शब्द लिखा है वो गलत है या वो सही है, उसकी शुद्धि और अशुद्धि की जानकारी हमको भाषा के प्रयोग से ही पता चलती है। तो बच्चों, आज का आपका फर्स्ट लेसन भाषा और व्याकरण जो कि आज पूरा हो चुका है और आज आपको होमवर्क दे रही हूँ। तो देखिए बच्चों, ये सेकंड क्वेश्चन तो हमने पिछली क्लास में कर लिया था, तो आज अपन फर्स्ट क्वेश्चन करेंगे होमवर्क में। सही उत्तर के सामने सही का चिन्ह लगाइए। भाषा का मौखिक रूप कौन सा है? पत्र, भाषण या ईमेल? पत्र तो लिखते हैं, ईमेल मशीन से लिखते हैं, लेकिन भाषण है जो मुंह से बोलते हैं, तो ये मौखिक रूप हो गया, इसलिए मौखिक पर राइट लगाओ। तमिलनाडु की भाषा कौन सी है? तमिल, तो तमिल पे राइट लगाओ। भारत की राष्ट्रभाषा कौन सी है? हिंदी, तो यहाँ पे हिंदी पर राइट लगाओ। अब सेकंड वाला तो अपने पिछली क्लास में कर लिया था, तो करने की जरूरत नहीं है, हो गया ये। अब थर्ड नंबर क्वेश्चन कौन सा है? निम्नलिखित वाक्यों के सामने सही अथवा गलत का निशान लगाओ। तो क, भाषा के द्वारा बोलकर लिखकर विचार प्रकट कर सकते हैं, बिल्कुल सही जवाब है, क्योंकि भाषा के माध्यम से ही अपन एक दूसरे के भावों को बोलकर लिखकर अपन अपने विचार प्रकट करते हैं, तो भाषा का यही सही है। ख में है बातचीत भाषा का लिखित रूप है, बिल्कुल नहीं, बातचीत तो भाषा का मौखिक रूप है। बातचीत के माध्यम से एक दूसरे को बोल करके दिल की बातें बताते हैं, तो वो भाषा का मौखिक रूप है, इसलिए ये गलत हो गया, ये लिखित रूप नहीं है। टेलीफोन से बातचीत करना भाषा का मौखिक रूप है, बिल्कुल सही, अपन किसी से फोन से बातें करते हैं तो मौखिक रूप हो गया भाषा का, अपन लिख कर बात नहीं कर सकते, टेलीफोन पर बोल कर ही बात कर सकते हैं, तो टेलीफोन में बातचीत करना भाषा का मौखिक रूप होता है, तो सही है। भाषा के तीन रूप होते हैं, बिल्कुल गलत, भाषा के तीन रूप नहीं होते, भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित, तो भाषा के तीन रूप नहीं होते, तो ये गलत हो गया, तो ये राइट रॉन्ग आपको अपनी कॉपी में करने हैं। और क्वेश्चन नंबर फोर्थ, उचित शब्दों में वाक्य की पूर्ति कीजिए। लिखित भाषा को क्या कहते हैं? लिखित भाषा को लिखित स्वरूप भी कह सकते हैं। हमारी राष्ट्रभाषा कौन सी है? हिंदी। लिखने के लिए निर्धारित चिन्ह क्या कहलाते हैं? लिपि। तो ये तीनों तीनों आपके रिक्त स्थान है जो मैंने यहाँ पे फिल कर दिए हैं, तो आपको अपनी नोटबुक में एज it is आपको उतारने हैं, होमवर्क करना है। और ये रचनात्मक कार्य है, ये आप अपनी इस बुक के अंदर ही करोगे, इसको कॉपी में लिखने की जरूरत नहीं है। वर्ग पहली में भारतीय और विदेशी भाषा छांट करके लिखिए, यहाँ पे भारतीय भाषाएं लिखनी है, यहाँ पे विदेशी। तो देखो इस, इस पूरे बॉक्स में वर्ग पहली में कश्मीरी ये रही, असमिया ये रही, उड़िया ये रही, और विदेशी भाषा कौन सी है? चीनी, जापानी, अंग्रेजी और फ्रांसीसी। तो ये सारी विदेशी भाषाएं। तो आप इसको भी एक बार इस अपनी बुक में ही करोगे। और फिर ये दूसरा भी आप अपनी बुक में करोगे। इसमें मौखिक भाषा, लिखित भाषा बतानी है। तो यहाँ पे मौखिक भाषा, ये भी मौखिक भाषा, ये लिखित, ये लिखित, ये लिखित और ये मौखिक, ठीक है। और फिर क्वेश्चन नंबर थर्ड ये भी इसमें ही करना है, वर्ग पहली भरनी है। तो देखो पहले है हिंदी, दूसरी देवनागरी लिपि है और इसमें रोम रोमन, फिर चौथा लिपि, फिर पांचवा है जो तमिल, फिर पत्र, यहाँ पे गुरुमुखी और यहाँ पे फारसी। तो ये सब मैंने यहाँ वर्क पहली भर के रखी है, तो आपको भी अपनी बुक में भरनी है, ठीक है बच्चों। तो आज की अपना ये फर्स्ट लेसन पूरा होता है और सारे क्वेश्चन आंसर हो गए हैं। तो आपको अपनी कॉपी में अच्छे से neat and clean hand writing में अच्छे से करना है, ठीक है बच्चों। धन्यवाद।